हेलो फ्रेंड, स्वागत है आप सभी का अपने चैनल ask board में। हम लाइव आ चुके हैं, आप लोग भी लाइव आ जाइए जल्दी जल्दी। और आप लोग एक बार कमेंट करके बता दीजिए आवाज़ क्लियर है कि नहीं है। चलिए हम लाइव आ चुके हैं, आप लोग भी लाइव आ जाइए जल्दी और एक बार आप लोग बता दीजिए आवाज़ क्लियर है कि नहीं है। चलिए सभी बच्चे एक बार बताइए बाबू, ताकि हमको कंफर्म हो सके कि आवाज़ आपके पास सही से पहुंच रहा है कि नहीं पहुंच रहा है। चलिए बाबू एक बार आप लोग बताइए कि आवाज़ क्लियर है कि नहीं है। चलिए आपका कॉमेंट भी देख लेते हैं ताकि हमको पता चल जाएगा कि आवाज़ क्लियर है कि नहीं है। चलिए जितने भी हमारे प्यारे स्टूडेंट हैं एक बार बता दीजिए। चलिए सभी बच्चे बोल रहे हैं कि आवाज़ क्लियर है, आवाज़ क्लियर है सर जी, आवाज़ क्लियर है। बहुत ही बढ़िया, चलिए बहुत ही बेहतरीन। तो देखिए आज का जो वीडियो होने वाला है आपके लिए बहुत ज़्यादा खास होने वाला है, क्योंकि आज के इस वीडियो में हम लोग यहाँ पे आप लोग ध्यान रखिएगा, आज के इस वीडियो में हम लोग बिहार बोर्ड इंटर परीक्षा के लिए, क्या बाबू यहाँ पे आप लोग ध्यान रखिए, बिहार बोर्ड इंटर परीक्षा के लिए यहाँ पे देखिए फिजिक्स यानी भौतिक विज्ञान का एक मॉडल प्रैक्टिस सेट यहाँ पे सॉल्व करेंगे, जिसमें कितना ऑब्जेक्टिव प्रश्न रहेगा, 40 ऑब्जेक्टिव प्रश्न रहेगा। यहाँ पे आप लोग ध्यान रखिएगा, जिसमें 40 VVI यानी MVVI objective प्रश्न है। तो आपको क्या करना है, 40 के 40 ऑब्जेक्टिव प्रश्न को आपको बनाना है और इसको क्या करना है, आपको सही करना है। और लास्ट में आपको ये बताना है कि आपने कितना प्रश्न सही किया। तो शुरू से लेके अंत तक आप लोग इस वीडियो में बने रहिए। तो देखिए यहाँ पे चैनल पे आप लोग पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और सब्सक्राइब करने के बाद से जो बेल आइकन होता है उसको दबा के आप लोग ऑल पे कर लीजिए, ताकि जब भी लाइव क्लास हो तो नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचता रहे। और साथ में बाबू आप लोग वीडियो को लाइक नहीं किए हैं, फटाफट यहाँ पे आप लोग वीडियो को लाइक कर दीजिए। चलिए सभी बच्चे एक बार वीडियो को लाइक कर दीजिए। और जो भी बच्चे यहाँ पे देखिए व्हाट्सएप ग्रुप में नहीं जुड़े हैं तो व्हाट्सएप ग्रुप में जुड़ना बहुत ही ज़्यादा अनिवार्य है। यहाँ पे देखिए व्हाट्सएप ग्रुप में जुड़ना आपके लिए बहुत ही ज़्यादा अनिवार्य है। तो हम अपना व्हाट्सएप नंबर यहाँ पे लिख देते हैं। यहाँ पे देखिए 91 35 74 20 24। आप लोग इस पे मैसेज करके बोलिए कि सर जी हमको ग्रुप में जुड़ना है, तो हम आपको क्या करेंगे, ग्रुप में जोड़ देंगे। चलिए सभी प्यारे बच्चों को गुड इवनिंग, गुड इवनिंग। कैसे हैं आप लोग बाबू, सभी बच्चे बढ़िया हैं? चलिए बहुत ही बढ़िया। चलिए सभी बच्चों को गुड इवनिंग। तो यहाँ आप देखिए और इसका पीडीएफ डाल दिए हैं। यहाँ आप देखिए इसका पीडीएफ कब मिलेगा, पीडीएफ डाल देंगे सुबह में 6 बजे मिलेगा। अगर आपको पीडीएफ डाउनलोड करने नहीं आता है तो आप लोग बने रहिए वीडियो में, हम आपको बताएंगे कि आप लोग पीडीएफ कहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। और इसके यहाँ पर देखिए ऑनलाइन टेस्ट चलेगा सुबह में 6 बजे से, तो आप लोग ऑनलाइन टेस्ट कैसे दे सकते हैं। तो सभी मेरे प्यारे स्टूडेंट एक बार बता दीजिए कि क्लास को स्टार्ट कर दिया जाए। यहाँ आप देखिए जो मॉडल पेपर है उसको शुरू किया जाए। बाबू बता दीजिए आप लोग एक बार, सभी बच्चे सभी स्टूडेंट एक बार बता दीजिए कि क्लास को स्टार्ट कर दिया जाए। चलिए बहुत ही बढ़िया।
बहुत सारे हमारे प्यारे स्टूडेंट जुड़े भी हैं आज। चलिए यहाँ पे अभिषेक यूट्यूबर, डॉली मिश्रा, रोहित कुमार, बच्चे तो आंसर देने लगे, हमसे एक कदम आगे निकल गए बच्चे। नागू देव बहुत बढ़िया, सिमरन खातून, शाहिद लकी बहुत बढ़िया। चलिए एकदम बढ़िया। एटीट्यूड बॉय राज, आज तो महा VVI series चलने वाला है, यानी model paper model practice set चलेगा बाबू। तो यहाँ पे आपको बिल्कुल भी जाना नहीं है, पूरा यहाँ पे देखिए मॉडल सेट को फिनिश करके तब यहाँ पे देखिए आपको कहीं पे जाना है। और यहाँ पे देखिए आपको लास्ट में ये बताना है कि आपने कितना सही किया कितना गलत किया, ताकि हमको पता चलेगा कि आपने कितना सही किया कितना गलत किया। शाहिद कुमार है, अमीश कुमार है, चलिए लकी कुमार। तो सभी बच्चे मुस्कुराते हुए ऐसे बोलेंगे यस सर जी। अब यहाँ पे मॉडल सेट आप स्टार्ट कर दीजिए। यहाँ आप देखिए मुस्कुराते हुए बोलना है आपको ऐसे कि यस सर जी अब मॉडल सेट स्टार्ट कर दीजिए। चलिए यस सर जी बोलिए। अभिषेक बाबू बोल रहे हैं यस सर जी। नागू बहुत बढ़िया, एटीट्यूड बाबू, शिवम, लकी बहुत बढ़िया। चलिए तो बाबू शुरू करते हैं पहले नंबर प्रश्न से, और एक एक प्रश्न आपके लिए खास है, एक एक प्रश्न बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और ये 3 से 4 बार पहला नंबर प्रश्न पूछा गया है, यहाँ पे आप लोग ध्यान रखिएगा। एक मिनट, पहले नंबर प्रश्न का आप लोग आंसर दीजिए तो बाबू की विभव प्रवणता बराबर होता है किसके। यहाँ आप देखिए, और ये प्रश्न 2 से 3 बार आपके बोर्ड एग्जाम में पूछा गया है। कितना, 2 से 3 बार पूछा गया है। तो यहाँ पे आपको ये जवाब देना है कि विभव प्रवणता बराबर होता है कितना के। तो यहाँ पे सभी बच्चे बोल रहे हैं सी ऑप्शन, यानी dV by dx। Very good. यहाँ पे क्या होगा, विभव प्रवणता अगर आपसे पूछेगा कि विभव प्रवणता बराबर होता है कितना के, तो dV by dx के। क्या होता है, dV by dx के। याद रखिएगा यहाँ पे क्या होने वाला है, सी ऑप्शन, यानी पहला आप लोग का सही हो गया। 40 में आप लोग गिनते चलिए, 40 में कितना सही किए हैं कितना गलत किए हैं, सारा गिनते चलना है। लास्ट में हम आपका कमेंट देखेंगे और ये पूछेंगे सभी बच्चों से कि आप लोगों ने कितना सही किया कितना गलत किया। चलिए दूसरे प्रश्न पे आ जाते हैं। चलिए दूसरा नंबर प्रश्न का आंसर दीजिए आप लोग फटाफट। और मॉडल सेट सेम इसी प्रकार का एग्जाम में पूछा जाता है, क्वेश्चन रहेगा सेम इसी प्रकार का रहेगा, तो टेंशन आपको बिल्कुल भी नहीं लेना है। चलिए यहाँ आप देखिए दूसरा नंबर प्रश्न देखिए क्या है कि डीवाई मात्रक होता है। यहाँ आप देखिए ये प्रश्न को हम बता देते हैं कितनी बार आपके एग्जाम में पूछा गया। तो ये देखिए ये प्रश्न लगभग 3 से 4 बार एग्जाम में पूछा गया है, यानी मोस्ट इंपोर्टेंट है और इसे आपको याद करना भी ज़्यादा जरूरी है और पीडीएफ इसका डाउनलोड करना भी ज़्यादा जरूरी है। तो यहाँ पे पूछा गया है कि डीबाई मात्रक होता है आवेश का, कि विभव का होता है, कि विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण का होता है, कि डी ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं का। तो यहाँ पे हमको सही जवाब चाहिए। तो अगर आपसे पूछे कि डीबाई मात्रक होता है तो कभी भी याद रखिएगा डीबाई किसका मात्रक होगा बाबू, विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण का। डीबाई किसका मात्रक होता है, विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण का। तो यहाँ पे आप लोग याद रखिएगा यहाँ पे क्या होने वाला है बच्चे, सी ऑप्शन आप लोग क्या कीजिएगा सही 100%, यानी जिसका 2 क्वेश्चन सही हो गया, साथ में आप लोग याद करते चलिए कि सर जी हमारा 2 क्वेश्चन सही हो गया है। चलिए बहुत बढ़िया। और आप लोग वीडियो को बाबू शेयर नहीं करते, इतना मेहनत करते हैं आप लोग के लिए, आप वीडियो को शेयर नहीं करते हैं, तो आप लोग एक बार प्लीज वीडियो को शेयर कर दीजिए, पीडीएफ भी डाउनलोड कर लीजिएगा। 2 को सही हो गया।
अब इसका जवाब दीजिए। चलिए आ गया एकदम बढ़िया वाला प्रश्न। ये प्रश्न 10th level का है और यहाँ पे देखिए 12th में पूछा गया प्रश्न है। चलिए ये भी 2 से 3 बार लगभग पूछा गया प्रश्न है, तो यहाँ पे आप लोग इसका जवाब दीजिए। देखते हैं अभी लाइव चेक करेंगे कौन सा बच्चा कितना सही जवाब दे रहा है। क्या लिखा है, निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ संयोजक तार बनाने के लिए सर्वाधिक उत्तम यानी सबसे अच्छा होता है? क्या सबसे अच्छा होता है संयोजक तार बनाने के लिए? यहाँ पे क्या सबसे अच्छा संयोजक तार बनाने के लिए कौन सा जो पदार्थ होता है यानी धातु होता है वो जरूरी होता है। तो यहाँ पे आपको बताना है कि संयोजक तार बनाने के लिए सबसे सबसे उत्तम, यहाँ आप देखिए सर्वाधिक उत्तम यानी पदार्थ कौन सा होता है। चलिए देख लेते हैं। ए ऑप्शन आ गया, अभिषेक बाबू का आ गया, डोली का आ गया, नागू का आ गया, लकी का आ गया, वाह मेरे शेरो गजब, रिंकी कुमारी, प्रकाश, बहुत बढ़िया। यही होता है बाबू पढ़ाने का, यही होता है टॉपिक वाइज पढ़ने का नतीजा कि इतना सही आंसर आप लोग दे रहे हैं, बहुत ही बढ़िया। शाहिद एटीट्यूड बॉय राज, महिमा वत्स, बहुत बढ़िया, किल्लर बहुत बढ़िया, वेरी गुड सभी, सिमरन खातून बहुत ही लाजवाब। यहाँ पे देखिए क्या लिखा हुआ है, निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ संयोजक तार बनाने के लिए सर्वाधिक उत्तम यानी सबसे अच्छा, यानी स्टूडेंटों में होता है ना वो सबसे अच्छा स्टूडेंट होता है, सबसे खराब, आदर्श अनादर्श, तो यहीं पे पूछा है सबसे अच्छा तो नाइक्रोम, कौन सा बाबू? नाइक्रोम। क्या बाबू? नाइक्रोम होला। यहाँ पे क्या हो जाएगा, ए ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। जिसका 3 सही हो गया वो लोग एकदम टिक करते चले गए, यस सर जी हमारा 3 हो गया सही। एकदम लास्ट में पूछेंगे किसका कितना सही होने वाला है। चलिए अब ये प्रश्न आ गया एकदम हलवा। यहाँ पे देखिए हमारे हिसाब से पूछा जाए तो ये क्या है, हलवा प्रश्न, एकदम क्या है, हलवा प्रश्न एकदम। यहाँ आप देखिए पानी पूरी प्रश्न है। यहाँ पे क्या लिखा है, फ्यूज तार किस पदार्थ से निर्मित होता है। यानी यहाँ आप देखिए फ्यूज जो तार होता है, फ्यूज यानी हर घर में फ्यूज लगा होता है। यहाँ देखिए जहाँ पे इलेक्ट्रिकल के, यहाँ देखिए आपके घर में इलेक्ट्रिकल का काम हो रहा होगा तो वहाँ पे फ्यूज लगा होता है। फ्यूज में एक तार होता है, वही तार पूछ रहे किस चीज़ का बना होता है। तो यही आपको बताना है कि फ्यूज तार आखिर किस पदार्थ से निर्मित होता है। तो यहाँ आप देखिए फ्यूज तार अगर आपसे पूछे किस पदार्थ से निर्मित होता है तो ये होता है लेड और टीन के मिश्र धातु से मिलके। ना तो तांबा से बनेगा, ना तो टंगस्टन से बनेगा, ना तो नाइक्रोम से बनेगा, ये बनेगा किससे, तो लेड और टीन के। लेड यानी क्या होता है, सीसा। क्या बाबू? सीसा। लेड मतलब सीसा। तो यहाँ देखिए लेड और टीन के जो मिश्र धातु से बनता है तो वो क्या बनता है, फ्यूज तार बनता है। तो यहाँ पे आपको ध्यान रखना है, सी ऑप्शन इसका 100% राइट आंसर होगा। वेरी गुड मेरे सर, एकदम गर्दा उड़ा दिया आप लोग आज तो। प्रकाश कुमार, नागुदे, शाहिद, बहुत बढ़िया। इसी तरह तैयारी, यही बोलते हैं कि चैप्टर वाइज अगर हमसे अगर आप लोग पढ़ते हैं तो आपको एग्जाम में बनाने में थोड़ा भी दिक्कत नहीं होने वाला है। बहुत ही बढ़िया मेरे शेरों। चलिए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन यहाँ पे देखिए क्या है, 5 नंबर। अब इसका जवाब दीजिए तो बाबू लोग, यहाँ पे देखिए क्या लिखा है 5 नंबर प्रश्न में कि ताप वैद्युत युग्म में प्रवाहित धारा को हम क्या कहते हैं। और ये चैप्टर फिजिक्स के चैप्टर 1 में हम आपको ये प्रश्न पढ़ा चुके हैं। तो यहाँ पे आपको ये बताना है कि ताप वैद्युत युग्म में प्रवाहित धारा को हम क्या कहते हैं। तो ताप वैद्युत युग्म में जो प्रवाहित धारा होगी उसे कहेंगे सीबेक धारा। क्या कहेंगे? सीबेक धारा, जो कि यहाँ पे एकदम सभी बच्चे आंसर सही जवाब दे रहे। वेरी गुड डोली बाबू बहुत बढ़िया। चलिए लकी बहुत बढ़िया, रोहित अभिषेक महिमा बहुत बढ़िया, रिंकी बाबू बहुत बढ़िया, एकदम तो आप लोग छा गए गुरु। इसी प्रकार जवाब देना है। किल्लर आरजेडी बहुत बढ़िया, अंकिता दीपू बहुत बढ़िया, सिमरन बहुत बढ़िया, एकदम गर्द, लवली सिंह चंद्रवंशी वेरी गुड। चलिए बहुत बढ़िया। तो यहाँ पर देखिए क्या कहते हैं, ताप वैद्युत युग्म में प्रवाहित धारा को हम क्या कहते हैं, तो सीबेक धारा कहते हैं। क्या कहते हैं? सीबेक धारा कहते हैं। ए ऑप्शन क्या होगा यहाँ पे, 100% इसका राइट आंसर होगा। आप लोग इसको सही कर लीजिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, आपके सामने ये रहा, ये क्वेश्चन है आपके सामने और इसका जवाब दीजिए। यहाँ पे कई बार आपको दिमाग में एकदम समझा समझा के आप देखिए, उस दिन बहुत बार यानी बताएं तो 7 से 8 बार इस प्रश्न को हम आपको समझाए थे। तो यहाँ पे आप लोग इसका जवाब दीजिए और एक एक प्रश्न गिनते रहिएगा कि 40 में से कौन को सही हुआ। कम से कम हमको 35 सही चाहिए बाबू, 40 में से कितना, कम से कम 35 सही चाहिए हमको। तो यहाँ पे आप लोग 6 नंबर प्रश्नों का आंसर दीजिए कि किसी वस्तु का पारावैद्युत स्थिरांक हमेशा, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा इस टॉपिक पे कि किसी भी वस्तु का पारावैद्युत स्थिरांक हमेशा अधिक होता है। ये नहीं पूछा है कि किसी वस्तु का पारावैद्युत स्थिरांक कितना होता है, कितना हो सकता है, ये पूछा है कि किसी भी वस्तु का पारावैद्युत स्थिरांक कितना से अधिक होता है। तो यहाँ पे आप लोग इसका जवाब दीजिए फटाफट सभी प्यारे बच्चों कि किसी वस्तु का पारावैद्युत स्थिरांक कितना होता है। तो सी ऑप्शन बता रहे हैं कि 1 से। वेरी गुड मेरे शेरों, बहुत बढ़िया, दिल खुश कर दिए आप लोग। सूर्य प्रकाश महिमा बहुत बढ़िया, लकी बाबू बहुत बढ़िया। तो यहाँ पे देखिए किसी वस्तु का पारावैद्युत स्थिरांक हमेशा अधिक होता है, तो याद रखिएगा ये यहाँ पे देखिए आप लोग ध्यान रखिए कि 4 से 5 बार ये बोर्ड एग्जाम में पूछा गया है, तो ये कितना खास हो सकता है आपके एग्जाम के लिए। तो यहाँ पे क्या होता है, किसी भी पदार्थ के यहाँ पे देखिए किसी भी वस्तु का यहाँ पे देखिए पारावैद्युत स्थिरांक कभी भी ज्यादा होगा तो 1 से ज्यादा होगा, 1 से। अब यहाँ पे दे देगा 0.5 से, तो क्या होगा, नहीं होगा। मान लीजिए 0.99 से, तो ना नहीं होगा। किसी से भी ज्यादा हो कितना से, 1 से, तो 1 से ज्यादा होगा तो 1 से ज्यादा पर ही टिक करेंगे। तो यहाँ पे क्या होगा बच्चे, ए यहाँ पे देखिए सी ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा। चलिए 6 हो गया, 6 में से आपको 6 तो सही हो ही गया होगा, हमको उम्मीद है कि सभी हमारे स्टूडेंट 6 में से 6 प्रश्न सही किए होंगे। चलिए यहाँ पे देखिए ये प्रश्न का आप लोग जवाब दीजिए। 7 नंबर प्रश्न में देखिए क्या पूछा गया है कि तापक्रम बढ़ाने पर यदि प्रतिरोध घटता है तब वह क्या है। अगर हम ताप बढ़ाते हैं यानी टेम्परेचर को इंक्रीज करते हैं, मान लीजिए टेम्परेचर को हम हाई कर देते हैं, अगर हम ताप बढ़ाते हैं तो उसके यहाँ देखिए प्रतिरोध, उसका अगर यहाँ देखिए प्रतिरोध घटता है तो वह क्या है, प्रतिरोध किसे कहते हैं। चलिए बहुत बढ़िया, जो विद्युत ऊर्जा को ताप में बदल दे, प्रतिरोध किसे कहते हैं। यहाँ पे ध्यान दीजिए, अगर आपसे पूछ दे एग्जाम में कि प्रतिरोध किसे कहते हैं, तो प्रतिरोध किसे कहते हैं, जो विद्युत ऊर्जा को यानी इलेक्ट्रिकल एनर्जी को यहाँ पे क्या ताप यानी टेम्परेचर में कन्वर्ट कर दे, उसी को हम क्या कहते हैं, प्रतिरोध कहते हैं। तो यहाँ पे देखिए ताप बढ़ाने पर यदि प्रतिरोध डिक्रीज होता है, घटता है, तब वो क्या होता है, तो क्या होगा, चालक तो होगा नहीं, चालक तो होगा नहीं क्योंकि घट रहा है, तो अतिचालक नहीं होगा, विद्युत रोधी नहीं होगा। तो यहाँ पे ऑप्शन लिखा है अर्धचालक, तो यहाँ पे क्या होगा मेरे शेरों, बी ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा। चलिए एक बार बता दीजिए समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है। चलिए एक बार बताइए समझ में आ रहा है बाबू कि नहीं आ रहा है। लवली सिंह चंद्रवंशी बहुत बढ़िया, महिमा वत्स धीरज बहुत बढ़िया। चलिए गजब गजब, इसी प्रकार जवाब दीजिए। डॉली बाबू बहुत बढ़िया। चलिए अगला क्वेश्चन का आंसर दीजिए तो बाबू लोग। यहाँ पे देखिए अगला क्वेश्चन क्या है आपके सामने, अगला जो क्वेश्चन है यहाँ पे देखिए 8 नंबर, यहाँ पे देखिए 8 नंबर प्रश्न क्या है, ये मोस्ट वीवीआई प्रश्न है, याद रखिएगा इसको। यहाँ पे देखिए 8 नंबर प्रश्न में क्या पूछा गया है कि वायु में गोलीय चालक की धारिता किसके समानुपाती होती है। यहाँ पे वायु में पूछा है, वायु में गोलीय चालक की धारिता किसके समानुपाती होती है। तो अगर आपसे ये क्वेश्चन पूछा जाए एग्जाम में कि वायु में गोलीय चालक, क्या गोलीय चालक की जो धारिता होती है वो समानुपाती किसकी होती है, तो वो समानुपाती होती है गोले के त्रिज्या के। किसके बाबू, गोले के त्रिज्या के। त्रिज्या व्यास आप लोग जानते ही होंगे, तो गोले के त्रिज्या के समानुपाती होती है। तो यहाँ पे क्या होने वाला है, बी ऑप्शन, बी ऑप्शन पे टिक कीजिए 100%। पीडीएफ मिलेगा आपको, हर क्लास का पीडीएफ हम फ्री देते हैं, तो आप लोग क्या कीजिएगा पीडीएफ डाउनलोड करना सीख लीजिएगा कैसे डाउनलोड किया जाता है। कल सुबह में ऑनलाइन टेस्ट होगा और रिजल्ट कितने बजे मिलेगा, तो 4 PM में वीडियो के साथ रिजल्ट मिलेगा पीडीएफ के साथ। तो आप लोग सभी बातों पे ध्यान रखा कीजिए बाबू। चलिए यहाँ पे 8 नंबर प्रश्न हो गया। चलिए 9वां नंबर प्रश्न पे आते हैं हम लोग। चलिए 9वां नंबर प्रश्न क्या है, यहाँ पे देखिए 9 नंबर प्रश्न में देखिए क्या पूछा गया है कि जब संधारित्रों में के पारावैद्युत स्थिरांक का माध्यम, मान लीजिए कि जब एक संधारित्र है, यहाँ पे मान लीजिए एक संधारित्र है, उसमें क्या के पारावैद्युत स्थिरांक डाला जाए, यानी आप देखिए उसमें क्या डालेंगे, के पारावैद्युत स्थिरांक का माध्यम, यानी उसमें क्या हो, मान लीजिए ये संधारित्र है, इसमें क्या के पारावैद्युत स्थिरांक यहाँ पे हम डाल देते हैं, तो हवा की अपेक्षा इसकी धारिता क्या होगी, यानी इसका एयर की अपेक्षा यानी हवा की जो अपेक्षा होगी इसकी धारिता में क्या होगा, तो इसका धारिता क्या होगा, के गुना, यहाँ देखिए के पारावैद्युत स्थिरांक इसमें डाला गया है तो के गुना ही इसका क्या होगा, बढ़ेगा। क्या होगा बाबू, के गुना ही इसका बढ़ेगा। तो यहाँ पे क्या होने वाला है, कौन से ऑप्शन सही होने वाला है, ए ऑप्शन इसका राइट आंसर होने वाला है। आप लोग इसको सही कर लीजिएगा। वेरी गुड मेरे शेरों। चलिए अगला क्वेश्चन जवाब दीजिए। यहाँ पे 10 नंबर, और इसका जवाब हम नहीं देंगे, आप सभी बचपन सन को देना है। चलिए फटाफट यहाँ पे आप लोग इसका जवाब दीजिए, बहुत ही बेहतरीन। चलिए इसका जवाब दीजिए आप लोग फटाफट यहाँ पे। 10 नंबर प्रश्न में देखिए तो क्या पूछा गया है कि एक आदर्श वोल्ट मीटर, एक पूछा जाता है आमीटर और एक पूछा जाता है वोल्ट मीटर का प्रतिरोध कितना होता है। और ये आप लोग मानेंगे नहीं, ये यहाँ पर देखिए 4 से 5 बार पूछ चुका है प्रश्न, बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाला है आपके एग्जाम के लिए। तो यहाँ पे आप लोग बताइए कि एक आदर्श वोल्ट मीटर का प्रतिरोध कितना होता है, अनंत, 0, 5, यहाँ देखिए 50,000 ओम की इनमें से कोई नहीं, किसका, तो वोल्ट मीटर का ध्यान रखना है। चलिए आपका काउंटडाउन शुरू होता है अब। सिमरन बता रही है बी 0, यहाँ पे बिल्कुल गलत जवाब। रिंकी कुमारी बी ऑप्शन 0 गलत जवाब, बी ऑप्शन गलत जवाब। एटीट्यूड बॉय राज बी ऑप्शन गलत जवाब। चलिए यही तो दिक्कत है बच्चा सब, यही तो दिक्कत है। A option Anant, very good. Deepu Deewana, वाह दीवाना जी एकदम बढ़िया जवाब दिए आप तो, दीपू दीवाना। चलिए एकदम मस्त एकदम। अभिषेक यूट्यूबर बाबू super, Sudhir Babu, Dolly Mishra A option, very good. अब ना सही आया, अब सही जवाब आ रहा है एकदम असल मायने में अनंत, बहुत ही बढ़िया। महिमा वत्स। चलिए और कौन सा बच्चा है, थोड़ा एनर्जी लाइए बाबू, एनर्जी के साथ जवाब दीजिए, फटाफट एकदम जवाब दीजिए, एनर्जी के साथ दीजिए थोड़ा एकदम। कमेंट ऐसा चलेगी एकदम सटासट एकदम उड़ाते चलिए, ऐसे ऐसे क्वेश्चन को आपको उड़ाते चलना है, टॉप करना है कि नहीं आपको, शायद बहुत बढ़िया। तो यहाँ पे देखिए क्या लिखा है कि एक आदर्श वोल्ट मीटर का, तो वोल्ट मीटर का क्या होता है, अनंत होता है। अगर आपसे पूछे आदर्श वोल्ट मीटर का प्रतिरोध तो ये होता है अनंत। ए ऑप्शन क्या होगा, 100% इसका राइट आंसर होगा, याद रखिएगा। आदर्श वोल्ट मीटर का यहाँ देखिए पूछा गया है कि प्रतिरोध कितना होता है, तो वोल्ट मीटर का अनंत होता है। यही आ मीटर पूछेगा, आ मीटर, तो आ मीटर का क्या हो जाएगा, शून्य होगा। जैसे आप लोग ऐसे भी इसमें कंफ्यूजन रहता है कि वोल्ट मीटर को कैसे याद करें ए मीटर में, तो समझ में नहीं आता है। तो यहाँ देखिए आ मीटर में यानी आ से आ रहा है तो यानी आम होगा, यानी शून्य होगा, यानी आम आदमी यानी शून्य। और यहाँ देखिए वोल्ट मीटर में यानी वोल्ट यानी बाड़ा यानी क्या होगा, अनंत हो जाएगा, उसका कोई अंत नहीं होगा। तो ऐसे भी ट्रिक लगा सकते हैं आप लोग। जैसे यहाँ आप देखिए एक आदर्श वोल्ट मीटर, यहाँ आप देखिए वोल्ट मीटर यानी क्या होगा, अनंत होगा, बहुत ज्यादा होगा। आदर्श आ मीटर यानी आ मीटर मतलब क्या, मान लीजिए कोई आमे आदमी होगा तो आम आदमी का क्या होगा, शून्य ना होगा, गरीब आदमी का। तो यहाँ पे ऐसे भी लॉजिक लगा के आप लोग याद कर सकते हैं ताकि आप लोग एग्जाम में भूले ना। एक बच्चा आम भेजा है, चलिए बहुत ही बढ़िया, thank you so much आम भेजने के लिए। चलिए अगला क्वेश्चन का आप लोग आंसर दीजिए। यहाँ पे 11 नंबर प्रश्न देखिए तो क्या है, आ गया वही प्रश्न, देखते हैं कौन सा बच्चा जवाब देता है। यहाँ पे देखिए 11 नंबर प्रश्न में पूछा गया कि आदर्श आमीटर का प्रतिरोध होता है, आदर्श आमीटर का प्रतिरोध होता है। चलिए आदर्श आमीटर का प्रतिरोध होता है, बहुत ही बढ़िया। यहाँ पे देखिए आदर्श आमीटर का क्या बताया है, आ से आम, आम आम माने का शून्य, आम कैसा होता है, मान लीजिए अ से आम, आम कैसा होता है, मान लीजिए गोल होता है, यानी क्या हो जाएगा, शून्य हो जाएगा। ये भी लॉजिक लगा सकते हैं। तो यहाँ पे क्या होगा, ए ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा, क्योंकि इसमें कंफ्यूजन रहता है बाबू की वोल्ट मीटर का क्या होगा, आम मीटर का क्या होगा। तो यहीं पे आप लोग एक एक और ट्रिक याद रखिएगा। अ से, यहाँ पे अ से आम, आम कैसन होला तो गोले नु होला, तो मान लो गोल होला यानी जीरो, तो ये लॉजिक लगा लीजिएगा तो सही हो जाएगा। तो चलिए ये लॉजिक सही है कि नहीं एक बार बता दीजिए, तो दिमाग में घुसा कि नहीं, आप कभी भूलिएगा। चलिए आम आम बहुत बढ़िया, डॉली मिश्रा, महिमा वत्स, अमित राज, दीपू दीवाना, यस सर जी। चलिए लॉजिक जरूर लगाइएगा एग्जाम में, ऐसा नहीं कि वोल्ट मीटर का पूछें तो ना, वोल्ट मीटर का अनंत, आम मीटर यानी आम, आम का ऐसा होला तो जीरो खानी होला ना गोल, तो क्या हो जाएगा, वो राइट आंसर हो जाएगा। चलिए यहाँ पे आप लोग सही कीजिएगा। चलिए 11 क्वेश्चन हो गया। चलिए 12 नंबर पे चलते हैं। 12 नंबर प्रश्न देखिए तो क्या है, 12 नंबर प्रश्न यहाँ पे पढ़िए। 12 नंबर में क्या लिखा है, 12 नंबर प्रश्न है आपके लिए कि यदि समरूप विद्युत क्षेत्र एस एक्स अक्ष की दिशा में विद्यमान हो तो वह यहाँ देखिए उसका समविभवी क्या होगा। यहाँ पे यही पूछा है कि यदि समरूप विद्युत क्षेत्र किस एक्स अक्ष में, यहाँ देखिए एक्स अक्ष की दिशा में क्या है विद्यमान है, तो उसका समविभवी क्या होगा, तो एक्स अक्ष में है तो इसका क्या हो जाएगा, वाई जेड की तल की दिशा में होगा। क्या होगा, वाई जेड की तल की दिशा में हो जाएगा। तो जो भी बच्चा यहाँ पे सी पे लगाएगा बिल्कुल सही लगाएगा। 12 गो हो गया, 40 गो में से 12 गो हो गया यहाँ पे, तो 12 गो में आपको कितना सही करना है, 12 कम से कम सही करना है। तो यहाँ पे 40 में से कम से कम 35 हमको सही चाहिए कमेंट बॉक्स में लास्ट में, तो आप लोग लास्ट तक बने रहिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन का जवाब दीजिए। यहाँ पे देखिए 13 नंबर प्रश्न क्या है, यहाँ पे देखिए ये खास बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है आपके एग्जाम के लिए। ऐसे क्वेश्चन आते हैं तो बहुत सारे बच्चे उलझ जाते हैं, परेशान हो जाते हैं कि लो अब एक और आंसर का दी हम, तो ऐसा नहीं करना है आपको, आपको अच्छे से समझना है। यहाँ पे समझिए क्या बोल रहा है 13 नंबर प्रश्न में। 13 नंबर प्रश्न है कि किसी चालक की विद्युत धारता का व्यंजक क्या होता है। किसी चालक का, कुचालक का नहीं पूछा है। <clears throat> तो यहाँ पे आप लोग ध्यान दीजिए, किसी चालक का पूछा है, तो यहाँ पे देखिए किसी भी चालक का विद्युत धारता का व्यंजन, किसी भी चालक का विद्युत धारता का व्यंजन क्या होता है, तो C equal to क्या होता है, Q by या Q upon V होता है। क्या होता है, C equal to Q by V होता है। तो यहाँ पे देखिए जो भी ऑप्शन बच्चा ये बता रहा है, यहाँ पे देखिए ए ऑप्शन, वेरी गुड मेरे शेरों, यहाँ पे क्या हो जाएगा, ए ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा। और सुबह में 5 बजे हिंदी का यहाँ पे देखिए क्लास होने वाला है, तो आप लोग जरूर जुड़िएगा और क्लास को वो जरूर कीजिएगा। उसके तुरंत बाद ऑनलाइन टेस्ट होगा, उसके तुरंत बाद आपको PDF और नोट्स दिया जाएगा। तो ये सभी चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है। चलिए यहाँ पे एक बात बता देते हैं, यहाँ पे देखिए 12th है, यहाँ पे क्या होता है, एको को पीडीएफ कोई नहीं देता, कोई भी सर आपको एको को पीडीएफ नहीं देगा फ्री में, बाई चांस भुलाइल भटकल कोई होगा जो आपको पीडीएफ देगा। 10th नहीं है, 10th में सब कोई फ्री में ले लो ले लो ले लो, लेकिन ये 12th है, यहाँ पे आप लोग आगे बढ़िएगा तो एक को कोई भी बोलेगा 300 में पीडीएफ ले लो, 400 में ले लो, और यहीं देगा का कुछ नहीं देगा, लेकिन हम आपको पूरा फ्री में देंगे। तो यहाँ पे देखिए ये बात को आपको ध्यान में रखना है। एक एक यहाँ पे देखिए जो पढ़ा रहे हैं पूरा सब्जेक्टिव, यहाँ पे देखिए एक एक पॉइंट के साथ आपको सारा चीज़ फ्री में दे रहे हैं, तो आप लोग सपोर्ट हमारा कीजिए। चलिए बहुत बढ़िया, हंसी आ रहा है सभी बच्चों को, बहुत बढ़िया। तो ये प्रश्न हो गया, आगे बढ़ जाते हैं। चलिए अगले नंबर प्रश्न पे। अब सब किसी के घर में बल्ब होगा और स्विच होगा, तो यहाँ पे देखिए, अब आप लोग समझिए, यहाँ पे 14 नंबर प्रश्न में देखिए क्या कह रहा है कि स्विच ऑन करने के बाद एक इलेक्ट्रिकल बल्ब का ताप क्या होता है। हम पढ़ाए थे 2-3 दिन पहले पढ़ाए थे आपको, और ये पूछा गया प्रश्न क्वेश्चन बैंक का प्रश्न है, क्वेश्चन बैंक का ये प्रश्न है। ये बताइए आप लोग कि स्विच ऑन करते हैं, मान लीजिए कि लाइट है, लाइट का हम स्विच ऑन किए तो क्या होता है इसके, यहाँ देखिए इलेक्ट्रिक बल्ब के ताप में क्या प्रभाव पड़ता है, तो क्या प्रभाव पड़ता है, पहला पढ़िए बढ़ ही जाता है, तो बढ़ेगा तो बढ़ते बढ़ते क्या होगा, मान लीजिए कि दीजिएगा बढ़ेगा तो बढ़ते बढ़ते फाटिए जाएगा। मान लीजिए फूल गेना, उसको मान लीजिए उसमें हवा भरिएगा तो फूलते फूलते उसका एक दिन आएगा कि वो फट जाएगा, तो ये तो होगा नहीं। यहाँ आप देखिए प्रथम बढ़ता है तब घटता है, मान लीजिए कि अचानक से बढ़ जाए उसके बाद से घटे तब घटेगा तो क्या हो जाएगा, डीम हो जाएगा, यानी ये भी नहीं होगा, तो यहाँ पे ये भी ऑप्शन गलती हो जाएगा। प्रथम बढ़ता है, यहाँ पे क्या लिखा, प्रथम घटता है तब बढ़ता है, तो ये भी नहीं होगा, बढ़ भी नहीं सकता है। यहाँ आप देखिए चौथा ऑप्शन क्या लिखा है कि प्रथम बढ़ता है और तब जाके स्थिर हो जाता है। प्रथम क्या होगा, जैसे ही आप लोग स्विच ऑन कीजिएगा तो क्या होगा, प्रथम एकदम अचानक से बढ़ जाएगा, उसके बाद जाके क्या हो जाएगा, इलेक्ट्रिक बल्ब का ताप स्थिर हो जाएगा। तो यही पूछ रहे हैं यहाँ पे आपसे कि स्विच ऑन करने के बाद जो इलेक्ट्रिक बल्ब होता है उसका ताप क्या होता है, तो प्रथम बढ़ता है और तब जाके क्या होता है, स्थिर हो जाता है। यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा, डी ऑप्शन क्या होगा, राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन का जवाब दीजिए यहाँ पे 15 नंबर का, और इसका जवाब दीजिए यहाँ पे 15 नंबर प्रश्न में क्या पूछा गया है कि मॉडुलन के विपरीत यानी उल्टा प्रतिक्रिया को हम क्या कहते हैं। मॉडुलन के विपरीत यानी मॉडुलन के उल्टा प्रतिक्रिया को हम क्या कहते हैं। फटाफट आंसर दीजिए, देखते हैं कौन सा बच्चा सही जवाब देता है। मोनू राज बहुत बढ़िया, एकदम गजब, एकदम गजब, सही आंसर आ रहा है सभी बच्चों का, सही एकदम। चलिए फटाफट आप लोग आंसर दीजिए। सर 12th question bank से पूछेगा, 30 से 40% जो प्रश्न रहता है क्वेश्चन बैंक से ही रहता है, ये ध्यान में रखिएगा बाबू आप लोग। 12th का 30% चाहे 40% क्वेश्चन है बैंक से रहता है, तो आप लोग ये बात का ध्यान में रखते हुए पढ़िएगा, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन ही है ये। हलवा पूरी एटीट्यूड बॉय, चलिए सीमा शर्मा बहुत बढ़िया, सीमा शर्मा, प्रदीप, निखिल, शाहिद, अभिषेक बहुत बढ़िया, चलिए एकदम बहुत ही बढ़िया, एकदम मस्त एकदम। चलिए यहाँ आप देखिए आसिफ पठान, सर जी भोजपुरी में बोली महिमावत, चलो बोल देता नहीं। सिमरन खातून बहुत बढ़िया, चलो एकदम यानी सर भोजपुरी में, चलो भोजपुरियों में होई। यहाँ देखिए मॉडुलन के विपरीत प्रतिक्रिया में, यानी मॉडुलन के उल्टा प्रतिक्रिया को हम क्या कहते हैं, तो मॉडुलन के उल्टा क्या हो जाएगा, वी मॉडुलन। तो यहाँ पे क्या लिखा है, ए ऑप्शन, तो ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे क्या होगा, 100% सही हो जाएगा। मॉडुलन के विपरीत यानी उल्टा प्रतिक्रिया को क्या कहेंगे, यहाँ देखिए वी मॉडुलन कहेंगे। तो अच्छा का उल्टा बुरा, तो मॉडुलन का उल्टा क्या हो जाएगा, वी मॉडुलन। तो यहाँ पे क्या होगा, ए ऑप्शन इसका सही जवाब हो जाएगा। 15 प्रश्न खत्म हो गया, 40 प्रश्न है, फटाफट आप लोग कर लीजिए और बताइए। और ये प्रश्न तो पूछिए मत कितना हलवा है और कितना यहाँ पे देखिए कितना हलवा प्रश्न है और कितना ज़्यादा बार पूछा गया प्रश्न है, 3 से 4 बार ये पूछ चुका है, इससे ज़्यादा भी हो सकता है। तो यहाँ पे देखिए 16 नंबर प्रश्न में क्या पूछा गया कि इलेक्ट्रॉन वोल्ट द्वारा यानी ईवी द्वारा किसे मापा जाता है, आवेश को मापा जाता है कि विभवांतर को मापा जाता है, धारा को कि ऊर्जा को। तो यहाँ पे देखिए इलेक्ट्रॉन वोल्ट द्वारा पूछा है यहाँ पे, तो इलेक्ट्रॉन वोल्ट द्वारा किसे मापा जाता है, ना आवेश ना यहाँ पे देखिए क्या क्या ऑप्शन, ना आवेश ना धारा ना यहाँ विभवांतर, किसको नापते हैं। तो यहाँ पे देखिए इलेक्ट्रॉन वोल्ट द्वारा हम ऊर्जा को मापते हैं, एनर्जी को मापते हैं, किससे, तो इलेक्ट्रॉन वोल्ट द्वारा। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, डी ऑप्शन, क्या होगा, क्या होगा बाबू, डी ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा, ऊर्जा इसका सही जवाब होने वाला है। वेरी गुड बच्चों। चलिए यहाँ पे 16 प्रश्न खत्म हो गया, चलिए आगे बढ़ जाते हैं। यहाँ पे देखिए 17 नंबर, यहाँ पे ये प्रश्न यहाँ पे देखिए बहुत ही खास है, यानी मोस्ट वीवीआई प्रश्न है। आज मॉडल सेट यहाँ पे सोल्व हो रहा है, फटाफट इसका आंसर बताइए कि स्वस्थ मनुष्य के शरीर का विद्युत प्रतिरोध कितना होता है। तो कभी भी आपसे पूछे कि स्वस्थ मनुष्य यानी एकदम हमारी तरह आपकी तरह एकदम चंगा, एकदम का एकदम बढ़िया, कुदत फाना एकदम बढ़िया, तो यहीं पे आपसे पूछा गया है कि स्वस्थ मनुष्य यानी एकदम बढ़िया, जिसमें कोई बीमारी ना हो, अच्छे से रहता हो, यानी पूरा स्वस्थ हो उसका, तो उसके यहाँ पे पूछा गया है कि शरीर का विद्युत प्रतिरोध कितना होता है। तो उसका यहाँ पे देखें स्वस्थ मनुष्य के शरीर का विद्युत प्रतिरोध होता है 50,000 ओम। कितना? अब ये मत कीजिएगा कि ऐसा लिखा हो तो इसी पे टिक करके आ जाए, यहाँ पे ऐसा हो और आप लोग इसी पे टिक करके आ जाए, तो ये क्या है 5000 ओम है, तो ये गलती होगा। कितना? 50,000 ओम, 5 पर 4 गो जीरो जाना पर रही और उमे ओम लगा रही, ओकरे पर क्या करेगा आपको, आप लोगों को क्या करना है, ऐसे गोलियां के चले आना है। तो ये बात आप लोग ध्यान में रखिएगा बाबू। चलिए बहुत बढ़िया, विकास कुशवाहा बहुत बढ़िया, दीपू दीवाना। अब बाबू एक बार बताइए पढ़ाया हुआ समझ में आता है कि नहीं आता है, पहले ही बताइए तो आप लोग। चलिए 18 नंबर प्रश्न देखिए तो, चलिए यहाँ पर देखिए एक बार बता दीजिए पढ़ाया हुआ समझ में आता है कि नहीं आता है। सर जी इस बार objective question डबल रहेगा। हाँ बाबू इस बार भी अभी तो लग रहा है कि डबले रहेगा। यस सर जी, कौन है?
संदीप पांडे जी बोले यस सर जी। देख लीजिए पसीना कितना हो रहा है, आप लोग के लिए इतना गर्मी में पढ़ा रहे हैं, आप लोग वीडियो को शेयर और नहीं करते हैं, करिए। दीपू दीवाना यस, संदीप शाहिद, महिमा वत्स बहुत बढ़िया, रिंकी कुमारी, रोशन, निकेश राज बहुत बढ़िया, अर्जुन या कुमार बहुत बढ़िया, गोल्डन बहुत बढ़िया। चलिए सभी बच्चे एकदम सही जवाब दे रहे हैं। और ये हम एक ट्रिक के माध्यम से आपको बताए हैं 18 नंबर प्रश्न का कि किसी आवेशित खोखले गोलाकार चालक के भीतर, यहाँ पे हम क्या बताए थे बाबू, आप लोग ध्यान में रखिएगा कि किसी आवेशित, यहाँ आप देखिए गोलियां, यहाँ आप देखिए खोखले गोलाकार चालक के भीतर, यहाँ पे क्या किसी मान लीजिए कोई आवेशित खोखले गोलाकार चालक है, उसके भीतर की तीव्रता क्या होगी, तो आवेशित खोखले गोलाकार चालक के भीतर, अगर आपसे पूछे कि आवेशित खोखले गोलाकार चालक के भीतर, तो अगर आपसे कहीं भी इतना दिखे ना कि आवेशित खोखले गोलीय चालक के भीतर, तो उसके भीतर क्या होता है, हमेशा शून्य होता है। उसका विद्युत क्षेत्र क्या होता है बाबू, आवेश क्या होता है, शून्य होता है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, कहीं भी यहाँ पे आप लोग देखिएगा तो शून्य पे क्या कीजिएगा, टिक करके आइएगा। तो यहाँ पे क्या होगा, बी ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा, सही कीजिएगा। यहाँ पे देखिए किसी आवेशित खोखले गोलाकार चालक के भीतर यहाँ पे देखिए विद्युत तीव्रता होती है तो वो होती है शून्य। यहाँ पे बी ऑप्शन इसका सही जवाब होगा। चलिए फटाफट आगे बढ़ते हैं अगले नंबर प्रश्न पे। अगला प्रश्न क्या है, यहाँ पे देखिए 19 नंबर, और 19 नंबर प्रश्न का यहाँ पे आप लोग फटाफट जवाब दीजिए। यहाँ पे देखिए 19 नंबर प्रश्न है यहाँ पे कि किसी विभव मापी की संवेदनशीलता को बढ़ाने के लिए हमको क्या करना पड़ेगा। मान लीजिए एक विभव मापी है और उसकी संवेदनशीलता है उसको हमको बढ़ाना है, तो हमको क्या करना पड़ेगा, उसके अनुप्रस्थ का जो क्षेत्रफल होगा उसका लंबाई बढ़ाएंगे तभी क्या होगा, विभव मापी की लंबाई भी बढ़ेगी। तो यहाँ पे आप लोग ये बात में ध्यान रखिएगा कि किसी विभव मापी की संवेदनशीलता को बढ़ाने के लिए हमको क्या करना पड़ेगा, तो हम अभी क्या बताए हैं, अनुप्रस्थ का जो क्षेत्रफल होगा उसको बढ़ाना पड़ेगा। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, तो इसका अनुप्रस्थ का जो क्षेत्रफल है उसको बढ़ाएंगे तभी हमारा क्या होगा, विभव मापी की संवेदनशीलता बढ़ेगी। ए ऑप्शन यहाँ पे क्या होगा, राइट आंसर होगा, 100% इसका सही जवाब होने वाला है। चलिए बहुत बढ़िया, यहाँ पे देखिए 20-19 प्रश्न हो गया, फटाफट कर लेते हैं और आपको लास्ट में बताना है 40 में से कितना सही हुआ। चलिए 20 नंबर प्रश्न का आप लोग आंसर दीजिए। 20 नंबर प्रश्न में देखिए क्या पूछा गया है कि एम्पियर घंटा किसका मात्रक होता है। एकदम हलवा प्रश्न है बाबू, 10th level का प्रश्न है। क्या है, 10th level का प्रश्न है, तो फटाफट आप लोग इसका जवाब दीजिए। तो हमारे लायक है ही नहीं, फटाफट आप ही लोग उड़ा दीजिए। 20 का, आवेश का, शक्ति का, ऊर्जा का, विभवांतर का। चलिए आपके चैनल से ऑब्जेक्टिव लगेगा तो 50 में 50 आ जाएगा ऑब्जेक्टिव में। प्लीज रिप्लाई में 2023 में पूछ लीजिएगा, जो हमारे प्रीवियस ईयर बच्चे हैं उनसे आप लोग पूछ लीजिएगा कितना क्वेश्चन लड़ा था। बड़ा बड़ा जो चैनल वाले थे उनका नहीं लड़ा था, उनसे ज़्यादा हमारा लड़ा था, तभी तो इतना कम सब्सक्राइबर में उस टाइम उतना लड़का हमारे पास पढ़ता था प्रीवियस ईयर में। अभिषेक बहुत बढ़िया, चलिए बहुत बढ़िया अभिषेक यूट्यूबर, दीपू बहुत बढ़िया, B option B option B option बहुत बढ़िया। तो यहाँ पे देखिए एम्पियर घंटा किसका होगा, तो आवेश का होता है, किसका होता है बाबू, चार्ज का होता है। तो यहाँ पे क्या होगा, बी ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा। चलिए फटाफट आगे बढ़ते हैं बाबू, अगला प्रश्न का आप लोग आंसर दीजिए। यहाँ देखिए पूरा 20 को खत्म हो गया, 20 को खत्म हो गया है बाबू, जल्दी जल्दी कर लेते हैं, उसके बाद से पूछेंगे आपसे कितना सही किए। यहाँ आप देखिए 21 नंबर प्रश्न क्या है कि इलेक्ट्रॉन पर आवेश बराबर होता है, कितने के बराबर होता है बाबू, इलेक्ट्रॉन पे आवेश। आप लोग नहीं मानिएगा, ये कम से कम 3 से 4 बार पूछा गया प्रश्न है, तो फटाफट आप लोग इसका आंसर दीजिए कि इलेक्ट्रॉन पर आवेश बराबर होता है। तो याद रखिएगा इलेक्ट्रॉन पे आवेश कितने के बराबर होता है बाबू, तो 1.6 गुणे 10 के पावर -19 कूलम्ब के बराबर होता है। कितना बाबू, याद रखिएगा, ढूंढिए तो 2 गुणे तो ये तो गलत है। यहाँ आप देखिए, यहाँ पे दिख रहा है 1.6 गुणे 10 के पावर -19 कूलम्ब के बराबर होता है। यहाँ पे क्या होगा, B option 100% right answer हो जाएगा। और इसे आप लोग क्या कीजिएगा मेरे प्यारे स्टूडेंट, याद जरूर कर लीजिएगा, याद इसको क्या कीजिएगा, याद कर लीजिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, तो यहाँ पे और व्हाट्सएप ग्रुप में नहीं जुड़े हैं तो आप लोग जुड़ जाइएगा, उसी पे हम पीडीएफ का लिंक देंगे, टेस्ट का लिंक देंगे, सभी चीज़ उसी में प्रोवाइड कराएंगे, डेली लाइव क्लास का लिंक देते हैं। तो व्हाट्सअप नंबर यहाँ पे देख लीजिए क्या है, 91 35 74 20 24। आप इस पे मैसेज कीजिए और बोलिए कि सर हमको ग्रुप में जुड़ना है, हम आपको ग्रुप में जोड़ देंगे। चलिए यहाँ पे देखिए अगला क्वेश्चन क्या है कि धातु का परावैद्युत स्थिरांक होता है। चलो तो बताओ लो तो, चलिए फटाफट बी ऑप्शन अनंत, बहुत बढ़िया। संदीप अर्जुन बहुत बढ़िया, चलो बहुत बढ़िया एकदम। डॉली मिश्रा बहुत बढ़िया, अभिषेक नीतीश बहुत बढ़िया, सूर्य बहुत बढ़िया, महिमा वत्स, दीपू दीवाना आर्मी, विकास कुशवाहा बहुत बढ़िया, नीतीश बीवी। यानी लग रहा है कि हमारे जितने भी स्टूडेंट 35 को तक सही करिए देंगे। यहाँ पे देखिए क्या लिखा है, धातु का परावैद्युत स्थिरांक होता है, तो ये होता है कभी भी अनंत होता है। अगर इसमें लगा दे कितना से अधिक होता है, अगर यहाँ पे अधिक लगा दे तो अधिक होता है एक से, याद रखिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन आपके सामने है 23 नंबर। 23 नंबर प्रश्न क्या है, यहाँ पे ध्यान दीजिए कि यहाँ पे देखिए 23 नंबर प्रश्न में आपसे पूछा गया है कि व्हीटस्टोन सेतु यानी ब्रिज, व्हीटस्टोन सेतु यानी ब्रिज से तुलना किया जाता है किसका, प्रतिरोधों का, कि धाराओं का, कि विभवांतरों का, कि इनमें से सभी का। तो अगर आपसे पूछे कि व्हीटस्टोन ब्रिज से तुलना किया जाता है तो व्हीटस्टोन ब्रिज से तुलना किया जाता है किसका, तो प्रतिरोध का। अब हम आपसे एक प्रश्न पूछते हैं, यहाँ पे जवाब दीजिए। ये तो हो गया इसका right answer. Wheatstone bridge से यहाँ देखिए प्रतिरोधों का तुलना किया जाता है, निम्न प्रतिरोध की उच्च प्रतिरोध। चलिए जवाब दीजिए, निम्न प्रतिरोध का किया जाता है कि उच्च प्रतिरोध का किया जाता है कि दोनों का किया जाता है। चलिए यहाँ पे देखिए ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, 5 से 7 सेकंड में फटाफट आप लोग जवाब दीजिए। प्रतिरोध तो मापा जाता है व्हीटस्टोन ब्रिज से, लेकिन निम्न प्रतिरोध की उच्च प्रतिरोध की दोनों। दीपू का आ गया दोनों, अभिषेक का आ गया दोनों, निम्न नहीं होगा बाबू, शाहिद बाबू आप सही कर लीजिएगा, दोनों किया जाता है, निम्न तथा उच्च प्रतिरोध दोनों मापा जाता है। डोली मिश्रा बहुत बढ़िया, गोल्डन भाई बहुत बढ़िया, महिमा दोनों बहुत बढ़िया। कौन सा बच्चा है? एलिजाबेथ, बहुत बढ़िया एलिजाबेथ भाई। चलिए यहाँ पे क्या होगा, ए ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले नंबर प्रश्न पे। अगला प्रश्न का आप लोग आंसर दीजिए फटाफट, आप लोग अगले प्रश्न का आंसर दीजिए। यहाँ पे अगला प्रश्न देखिए तो क्या पूछा गया है यहाँ पे 24 नंबर प्रश्न देखिए क्या है, मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न यहाँ पे 24 नंबर की आयन मंडल में उपस्थित आयन होते हैं केवल। यहाँ पे देखिए जो आयन मंडल होता है उसमें जो उपस्थित आयन होते हैं, आयन क्या होता है, धन आयन यानी पॉजिटिव और ऋण आयन मतलब निगेटिव। तो यहाँ पे देखिए वही पूछ रहा है कि आयन मंडल में जो उपस्थित आयन होते हैं वो क्या होते हैं, तो आयन मंडल में हमेशा क्या होते हैं, धन आयन होते हैं। क्या होते हैं, आयन मंडल में हमेशा धन आयन होते हैं। तो यहाँ पे याद रखिएगा क्या होगा, धन आयन, ए ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा। इसे आप लोग सही कर लीजिएगा, 100% इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए बाबू, बने रहिए। और सुबह में 5 बजे क्लास होगा, 5 बजे वाला क्लास सुबह में उठ के कर लीजिएगा। जो जग गया वहीं आप देखिए जग को हासिल कर लिया, जो जग गया वहीं जग को हासिल कर लिया। तो यहाँ पर देखिए जगिए थोड़ा सा, यहाँ पर देखिए अपने परिश्रम कीजिए, थोड़ा कठिन परिश्रम कीजिए, तभी फल भी आपको मिलेगा। बैठे बैठे फल नहीं मिलता है, ये ध्यान में रखिएगा। यहाँ पर देखिए 25 नंबर प्रश्न क्या है कि वांडीग्राफ जनित्र है। यहाँ पर देखिए वांडीग्राफ जनित्र एक ऐसी युक्ति है जो उत्पन्न करती है। यहाँ पर देखिए वांडीग्राफ जनित्र, वांडीग्राफ जनित्र ऐसा होता है जो बहुत ज्यादा वोल्टेज क्या करता है, उत्पन्न करता है। क्या करता है, वांडीग्राफ जनित्र एक ऐसा जनित्र होता है जिससे क्या होता है, बहुत ज्यादा वोल्टेज उत्पन्न होता है। तो यहाँ पर देखिए क्या लिखा है, प्रतिवर्ती शक्ति होगा नहीं, उच्च यहाँ देखिए आवृत्ति धारा होगा नहीं, जल विद्युत होगा नहीं। लेकिन यहाँ देखिए वांडीग्राफ जनित्र एक ऐसी युक्ति होता है जो उच्च वोल्टता उत्पन्न करता है। तो यहाँ पे क्या होगा, सी ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा। सही कर लीजिएगा मेरे प्यारे स्टूडेंट, बहुत बढ़िया।
चलिए हम खरीद के लेके आएंगे फल। लवली है हमारी, देखिए यहाँ पे ये जो लवली सिंह चंद्रवंशी है, ये हमारी यहाँ देखिए पुरानी स्टूडेंट है और इनका आप लोग इन्हीं से इनका नंबर पूछ लीजिए कि इनका नंबर कितना आया था। मात्र हम 2 महीना से 3 महीना पढ़ाए थे, उसी में इनसे पूछ लीजिए कितना नंबर आया था और कितना इन्होंने कितना प्रश्न लड़ा था, इन्हीं से पूछ लीजिए। चलिए बहुत बढ़िया, यहाँ आप देखिए इसका राइट आंसर क्या होगा, सी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ जाते हैं अगले नंबर पे। अगला प्रश्न का आप लोग आंसर दे दीजिए फटाफट। यहाँ आप देखिए अगला प्रश्न क्या है, 26 नंबर। 26 नंबर प्रश्न क्या है, यहाँ पे ध्यान दीजिए। 26 नंबर प्रश्न में आपसे पूछा गया है कि विद्युत हीटर में जिस तत्व का यहाँ देखिए व्यवहार यानी यहाँ पे उपयोग किया जाता है वो कौन सा होता है। विद्युत हीटर जिसे हम लोग आगे होगी ठंडी में तापते हैं। तो यहाँ पे देखिए बहुत बढ़िया, यहाँ पे आप लोग बताइए कि विद्युत हीटर में जिस तत्व का व्यवहार किया जाता है वो कौन सा तत्व होता है। तो तांबा तो लगाएंगे नहीं, यहाँ पे देखिए टंगस्टन भी नहीं लगाएंगे, यहाँ पे देखिए प्लेटिनम भी नहीं लगाएंगे, लेकिन हम लगाएंगे क्या, नाइक्रोम। नाइक्रोम किस लिए लगाएंगे कि बहुत जल्दी जैसे करंट दीजिएगा तो इसे क्या हो जाएगा, गर्म हो जाएगा, एकदम लाल हो जाएगा। नाइक्रोम क्या होता है, जैसे ही करंट दीजिएगा क्या होगा, बहुत जल्दी गर्म हो जाएगा, बहुत जल्दी लाल हो जाएगा। तो यहाँ आप देखिए मान लीजिए इधर से करंट दिए इधर ही लाल हुआ, तो यहाँ आप देखिए नाइक्रोम, इसलिए इसका उपयोग किया जाता है विद्युत हीटर में। यहाँ पे देखिए डी ऑप्शन क्या होगा, 100% राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ जाते हैं अगले नंबर प्रश्न पे। अगला क्वेश्चन का आंसर दीजिए। यहाँ पे देखिए 27 नंबर, और 27 नंबर प्रश्न देखिए यहाँ पे क्या है, 27 नंबर प्रश्न है कि ऋण आवेश का प्रवाह होता है। तो ऋण आवेश का यानी आप देखिए निगेटिव, यहाँ पे देखिए निगेटिव आवेश यानी निगेटिव चार्ज का यहाँ आप देखिए प्रवाह कैसे होता है। निगेटिव चार्ज का यानी निगेटिव यानी देखिए ऋण आवेश का प्रवाह कैसे होता है। तो ऋण आवेश का प्रवाह क्या होता है, निम्न विभव से उच्च विभव की ओर होता है। क्या होता है याद रखिएगा, निम्न विभव से उच्च विभव की ओर होता है। तो ऋण आवेश का प्रवाह देखिए तो निम्न विभव से उच्च विभव पहले ऑप्शन है, तो पहले ही ऑप्शन आएगा एग्जाम में, क्या कीजिएगा टिक करके सही कर दीजिएगा। चलिए बहुत बढ़िया, चलिए बहुत बेहतरीन ए ऑप्शन बता रहे हैं, बिल्कुल सही बता रहे हैं। अगला क्वेश्चन आप लोग के लिए है, अगला क्वेश्चन आप लोगों के लिए है। चलिए थोड़ा भारी है ये मत बताइए आप लोग, लेकिन कोशिश कीजिए बताने का। यहाँ पे देखिए 28 नंबर प्रश्न में क्या पूछा गया है कि आवेशित संधारित्र पर संग्राहक पट्टी और संघनक पट्टी के आवेशों का योग कितना होता है। क्या चीज, आवेशित संग्रह पर यहाँ पे क्या पूछा गया है, आवेशित संधारित्र पर संग्राहक पट्टी और यहाँ पे देखिए संघनक पट्टी के यहाँ पे क्या पूछा गया है, आवेशों का योग कितना होता है, यानी उसके जोड़ेंगे तो वो क्या होगा। तो यहाँ आप देखिए संग्राहक पट्टी पूछे और यहाँ पे देखिए संघनक पट्टी का योग अगर पूछे, आवेशों का योग पूछे तो ये होता है शून्य। क्या होता है, संग्राहक पट्टी और संघनक पट्टी के यहाँ देखिए आवेशों का अगर योग पूछे तो ये होता है शून्य। यहाँ पे क्या होगा, ए ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा। चलिए बहुत ही बढ़िया, चलिए बहुत ही जानदार, बहुत ही शानदार। चलिए आगे बढ़ जाते हैं यहाँ पे अगले नंबर पे। अगला क्वेश्चन का आप लोग आंसर दे दीजिए फटाफट। यहाँ पे ये यहाँ आप देखिए, ये इसका जवाब दीजिए आप लोग। चलिए तो बाबू, हमारा भी बोलते बोलते क्या होता है कि एकदम गर्दन सूखने लगता है, तो चलिए यहाँ पे इसका जवाब दे दीजिए फटाफट आप लोग। यहाँ पे देखिए क्या है 29 नंबर प्रश्न। 29 नंबर प्रश्न क्या है कि शोषित विद्युत ऊर्जा होता है, क्या होता है। चलिए यहाँ पे देखते हैं कौन सा बच्चा सही जवाब दे देता है। दीपू कुमार, विकास कुशवाहा, अमित, गोल्डन आर्मी, बहुत बढ़िया। लवली सिंह, अभिषेक, पानी पी लीजिए सर, पानी अभी रूम में रखे नहीं है, कल से रखेंगे पानी तो पी लेंगे। चलिए शाहिद बहुत बढ़िया, लवली, जितेंद्र बाबू, महिमा, डॉली, सूर्या, गोल्डन, सभी बच्चों का आ रहा है। रिंकी कुमारी, चलिए सभी बच्चों का आ रहा है यहाँ पे सी ऑप्शन। नीतीश शर्मा लेकर आइए क्या सर? नहीं sir Babu, thank you so much पूछने के लिए, बहुत बढ़िया। तो यहाँ पे सभी बच्चे सही जवाब दे रहे हैं कि शोषित विद्युत ऊर्जा क्या होती है, तो ये क्या होता है, विभवांतर के वर्ग के समानुपाती होता है, उसके स्क्वायर के समानुपाती होता है। याद रखिएगा, शोषित विद्युत ऊर्जा क्या होता है, तो विभवांतर के वर्ग के समानुपाती होता है। तो ढूंढिए ऑप्शन यहाँ पे विभवांतर के समानुपाती होता है ना, ये तो हो ही ना, कैसे हम क्या बोले हैं, विभवांतर के वर्ग के समानुपाती होता है। तो यहाँ देखिए विभवांतर के व्युत्क्रमानुपाती होता है, ये भी ना होगा। यहाँ पे सी ऑप्शन में देखिए लिख रहा है कि विभवांतर के वर्ग के समानुपाती होता है, तो यहाँ पे क्या होगा बच्चे, सी ऑप्शन को हम दौड़ा दौड़ा के क्या करेंगे, टिक करेंगे। क्यों? क्योंकि ये सही है। यहाँ पे क्या होगा, सी ऑप्शन इसका 100% राइट आंसर हो जाएगा, इसे आप लोग सही कर लीजिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, आपके सामने ये रहा। चलिए 30 नंबर प्रश्न, और 10 को बचा है बाबू, उसके बाद से पूछेंगे किसका कितना सही हुआ है। कमेंट बॉक्स में भी जवाब देना है आपको कि किसका कितना सही हुआ। चलिए 30 नंबर प्रश्न क्या है कि भंवर धाराओं की दिशा किस नियम से प्राप्त करते हैं। और ये यहाँ पे देखिए मोस्ट VVI है क्वेश्चन, ये अभी के अभी याद कीजिए आप लोग, अभी के अभी जस्ट अभी याद कीजिए, कहीं यही ना आ जाए आपके एग्जाम में। तो आप लोग फटाफट इसको याद कीजिए कि भंवर धाराओं की दिशा किस नियम से प्राप्त होती है, किरचॉफ के नियम से, कि प्लांक के नियम से, कि लेंज के नियम से, कि यहाँ देखिए कोई नियम ही नहीं लगेगा। तो यहाँ पे आप लोग फटाफट इसका जवाब दीजिए। किरचॉफ के नियम गलत जवाब, लेंज का नियम बता रहे हैं अधिकतर बच्चे बता रहे हैं, एटीट्यूड बॉय राज ए ऑप्शन। क्या बाबू पिछला साल से पढ़ा रहे, गलती करबो, गलती ना। दीपू दीवाना बहुत बढ़िया, अभिषेक, पंकज, रिंकी, अर्जुन बहुत बढ़िया, अनिल गोस्वामी बहुत बढ़िया, लवली सिंह का बाबू पिछला साल से आप पढ़ रहे हैं, गलती नहीं एकदम।
यहाँ पे देखिए भंवर धाराओं की दिशा किस नियम से प्राप्त करते हैं, तो ये करते हैं बाबू लेंज के नियम से। यहाँ पे देखिए सी ऑप्शन क्या होगा, इसका राइट आंसर हो जाएगा, 100% इसका सही जवाब होने वाला है। चलिए बहुत बढ़िया, आगे बढ़ जाते हैं अगले नंबर प्रश्न पे। अगला प्रश्न क्या है, आप देखिए 31 नंबर, और 31 में देखिए यहाँ पे बहुत सारा बच्चा गलती करेगा, बहुत सारा। यहाँ आप देखिए 31 नंबर प्रश्न क्या पूछा गया कि एक स्टेट कूलम्ब का मान कितना होता है। देखते हैं कौन सा एकदम होनहार बच्चा है जो एकदम हंसते हुए एकदम यहाँ आप देखिए पूरा सही करेगा। चलिए जल्दी जल्दी बताइए यहाँ पे, जल्दी जल्दी एक स्टेट कूलम्ब का मान। चलिए जल्दी जल्दी बताइए बाबू, जल्दी जल्दी आप लोग बताइए फटाफट यहाँ पे कि एक स्टेट कूलम्ब का मान कितना होता है। C option, D option, B option, यानी सब आ गया A B C D। तो आप क्या कीजिएगा, काम कीजिएगा, ऐसे दिया रहता है 1 2 3 4, अगर कोई क्वेश्चन समझ में नहीं आता है तो चारों रंग के चले आइएगा। क्या कीजिएगा, चारों रंग के चले आइएगा, कोनो ना तो कोनो तो सही होबे करेगा। का जी चारों रंग दीजिएगा तो क्या होगा, कोनो ना कोनो तो सही होबे करेगा। तो ये सब काम नहीं करना है। यहाँ पे समझिए एक स्टेट कूलम्ब पूछा है, क्या पूछा है, एक स्टेट कूलम्ब पूछा है। तो एक स्टेट कूलम्ब का मान कितना होता है, तो 1/3 गुणे 10 के पावर -19 कूलम्ब होता है। कितना होता है, 1/3 गुणे 10 के पावर -9 यहाँ आप देखिए क्या होता है, कूलम्ब होता है। क्या होता है, -9 कूलम्ब होता है, याद रखिएगा। यहाँ पे क्या होगा, डी ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा। क्या होगा, और एक HW प्रश्न आपको ये देते हैं, हम अभी नहीं बताएंगे। यहाँ पे देखिए एक HW प्रश्न आपके लिए ये है कि एक कूलम्ब आवेश का मान कितना होता है। ये आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा कि एक कूलम्ब आवेश का मान कितना होता है। ये स्टेट हटा दीजिए। यहाँ पे अब आपसे पूछ रहे हैं HW में प्रश्न, यहाँ पे HW में प्रश्न ये पूछ रहे हैं आपसे कि यहाँ आप देखिए एक कूलम्ब आवेश का मान कितना होता है। ये तो आप लोग जान गए कि एक स्टेट का होता है 1/3 गुणे 10 के पावर -9 कूलम्ब होता है, तो ये तो आप लोग जान गए। लेकिन अब बताना है कि एक कूलम्ब आवेश का मान कितना होता है। इसको यहाँ देखिए लाइव चैट में नहीं, कमेंट बॉक्स में इसका जवाब देना है। चलिए आगे बढ़ते हैं अब अगले नंबर पे। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, यहाँ आप देखिए 32 नंबर, और बचा को बचा 8 गो क्वेश्चन, तो 8 गो क्वेश्चन बचा है बाबू, तो फटाफट करके उसके बाद से लाइव स्कोर लेंगे कि कौन बच्चा कितना सही किया है। महबूब बाबू बहुत बढ़िया सर, हम 80 में 80 बना के आए थे, बहुत अच्छा की थी। यहाँ आप देखिए 32 नंबर प्रश्न में देखिए आपसे क्या पूछा गया है। 32 नंबर प्रश्न देखिए, एक मिनट रुकिए आप लोग बाबू।
चलिए यहाँ पे देखिए 32 नंबर प्रश्न, और ये बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है आपके एग्जाम के लिए। यहाँ पे देखिए ये 3 से 4 बार पूछा गया प्रश्न कि किलो वाट घंटा KWH, kilo watt घंटा लिखा होगा या कभी दे देगा KWH कितने के बराबर होता है, तो आप लोग क्या जवाब दीजिएगा कि किलो वाट घंटा का मात्रक क्या होता है। तो किलो वाट घंटा का मात्रक भी वही होता है जो इलेक्ट्रॉन वोल्ट का होता है। तो यहाँ देखिए इलेक्ट्रॉन वोल्ट का क्या होता है, एनर्जी, ऊर्जा। तो यहाँ देखिए किलो वाट घंटा का मात्रक भी क्या होता है, एनर्जी यानी ऊर्जा ही होता है। याद रखिएगा बी ऑप्शन इसका 100% सही जवाब हो जाएगा। बहुत ही बढ़िया, यहाँ पे बी ऑप्शन आप लोग सही कर लीजिएगा। चलिए आगे बढ़ जाते हैं अब अगले नंबर प्रश्न पे। अगला क्वेश्चन यहाँ आप देखिए 33 नंबर प्रश्न है यहाँ पे, और इसको एकदम दिमाग लगा के सॉल्व करना है सभी बच्चों को, एकदम जिसके पास ज़्यादा दिमाग होगा फटाफट वही सॉल्व करेगा। यहाँ पे देखिए अगला क्वेश्चन है हमारे पास 33 नंबर, और क्वेश्चन को आप लोग ध्यान से पढ़िए कि हमारे पास 3 बल्ब है। कौ गो बल्ब है बाबू? 3 गो बल्ब बा। कितना कितना वाट के, एगो 40 वाट के बा, एगो कितना बा 60 वाट के, एगो 100 वाट के। तो उसमें पूछ रहा है उसमें सबसे कम प्रतिरोध किसका होगा, सबसे ज्यादा प्रतिरोध नहीं, सबसे कम प्रतिरोध। प्रतिरोध किसे कहते हैं? जो विद्युत ऊर्जा को ताप में बदल दे उसे हम क्या कहते हैं, उसे प्रतिरोध कहते हैं। तो यहाँ पे आपसे ये पूछा गया है कि हमारे पास 3 बल्ब दिया है, एगो 40 वाट के, एगो 60 वाट के, एगो 100 वाट के, तो उसमें सबसे कम प्रतिरोध किसका होगा। तो यहाँ पे आपको बताना है 40 वाट का होगा कि 60 वाट का होगा कि 100 वाट का होगा कि होकबे नहीं करेगा। तो फटाफट आप लोग आंसर दीजिए। तो सी बता रहे हैं यानी 100 वाट सभी बच्चे बता रहे हैं। बहुत बढ़िया, चलिए हट जाते हैं, फटाफट बताइए। देखिए अंजलि बाबू गलती जवाब, बाबू गलती जवाब, सी ऑप्शन जो भी बच्चे बता रहे हैं सही जवाब। अभिषेक बाबू, महिमावत, सुपर सुधीर, शाहिद बाबू, अभिषेक बाबू, नागू बाबू, बहुत बढ़िया। चलिए यहाँ पे देखिए 40 वाट नहीं होगा बाबू। यहाँ पे आप लोग ध्यान दीजिए कि जितना ज़्यादा वाट का बॉल, यहाँ पे देखिए इसमें सबसे, यहाँ पे देखिए एगो क्या है 40 वाट का है, एगो 60 वाट का है, एगो 100 वाट का, 3 गो बॉल है। तो आप एक बात ध्यान रखिए, जितना ज़्यादा वाट का बॉल उतना कम प्रतिरोध। यहाँ पे ध्यान रखिएगा कि जितना ज़्यादा वाट का बॉल उतना कम प्रतिरोध। तो इसमें देखिए सबसे ज़्यादा वाट का बॉल कौन है, 40 वाट का है कि 60 वाट का कि यहाँ पे 100 वाट का। तो सबसे ज़्यादा वाट का बॉल कौन है बाबू, तो 100 वाट का आपको दिख रहा है। तो सबसे कम प्रतिरोध किसका होगा, तो 100 वाट बॉल का ना होगा। तो यहाँ पे देखिए छिपा हुआ है सी ऑप्शन में कि 100 वाट का, तो यहाँ पे क्या होगा, सी ऑप्शन इसका 100% राइट आंसर होगा। चलिए बहुत बढ़िया, जो भी बच्चा सी बता रहा है बिल्कुल ही सही बता रहा है। आगे बढ़िए, यहाँ पे देखिए 3 नंबर प्रश्न का जवाब दीजिए आप लोग। 3 नंबर प्रश्न आपसे देखिए पूछ क्या रहा है, और सुबह 5 बजे वाला क्लास आप लोग जरूर कीजिएगा बाबू, सुबह उठते नहीं है आप लोग। यहाँ पे देखिए 34 नंबर प्रश्न क्या है, 3 संधारित्र जिसमें प्रत्येक की धारिता सी है। यहाँ पे देखिए पूछा गया प्रश्न है 2 से 3 बार। यहाँ पे देखिए 3 संधारित्र जिसमें प्रत्येक की धारिता सी है, श्रेणी क्रम में जुड़ा है, तो उसकी तुल्य धारिता क्या होगी। चलिए श्रेणी क्रम में जुड़ा है बाबू, किसमें जुड़ा है, श्रेणी क्रम में। तो फटाफट आप लोग बता दीजिए इसका आंसर।
बहुत गर्मी है बाबू। चलिए फटाफट आप लोग आंसर दीजिए इसका। तो यहाँ आप देखिए तीन संधारित्र जिसमें प्रत्येक की धारिता हमको दे रखा है सी और श्रेणी क्रम में जुड़ा है, तो इसके प्रति यहाँ देखिए श्रेणी क्रम में जुड़ा है। कैसे श्रेणी क्रम में जुड़ा है, तो इसकी यहाँ देखिए तुल्य धारिता जो होगी वो हो जाएगा C/3। क्या होगा, C/3 हो जाएगा। अगर यहीं पे समानांतर क्रम दिया होता तो समानांतर क्रम में क्या होता, 3C हो जाता, याद रखिएगा। तो यहाँ पे आप लोग इसको सही कीजिएगा। तो C/3 कौन से ऑप्शन में दिख रहा है, सी ऑप्शन में, तो सी ऑप्शन यहाँ पे 100% इसका राइट आंसर हो जाएगा। और 5 को क्वेश्चन बचा है, फटाफट आप लोग कर लीजिए, उसके बाद से तो स्कोर हम बताइबे करेंगे। और एकदम आ गया हमारे हिसाब से हलवा प्रश्न, हम आसान प्रश्न को हलवा बोलते हैं। चलिए यहाँ पे इसका जवाब दीजिए आप लोग 35 नंबर प्रश्न का कि एक विद्युत परिपथ में विभवांतर को मापा जाता है। एक मान लीजिए विद्युत परिपथ है, तो विद्युत परिपथ में विभवांतर को हम किस में मापते हैं बाबू, तो विभवांतर को हम कभी भी किस में मापते हैं, तो वोल्ट में मापते हैं। याद रखिएगा विभवांतर को हमेशा वोल्ट में मापा जाता है। वोल्ट को किससे सूचित किया जाता है, तो V से सूचित किया जाता है। याद रखिएगा बी ऑप्शन इसका सही जवाब होने वाला है। बहुत ही बढ़िया। चलिए आगे बढ़ जाते हैं 36 नंबर पे। चलिए 36 नंबर प्रश्न क्या है यहाँ पे देख लीजिए। 36 नंबर प्रश्न आपके सामने आ गया। देखिए यहाँ पे 36 नंबर प्रश्न का आप लोग आंसर दीजिए कि तांबा का कार्यफलन होता है। यहाँ पे क्या लिखा है, तांबा, तांबा का कार्यफलन क्या होता है, तो कभी भी तांबा का कार्यफलन क्या होता है, बहुत बढ़िया, कुछ इलेक्ट्रॉन वोल्ट ही होता है, एकदम कुछ थोड़ा सा। यहाँ पे क्या होता है, तांबा का कार्यफलन क्या होता है, कुछ इलेक्ट्रॉन वोल्ट होता है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, कुछ इलेक्ट्रॉन वोल्ट, कुछ वोल्ट नहीं होगा, कुछ वाट नहीं होगा, कुछ जूल नहीं होगा, कुछ इलेक्ट्रॉन वोल्ट होता है। तो सी ऑप्शन यहाँ डी ऑप्शन है ना, तो डी ऑप्शन यहाँ पे क्या हो जाएगा, इसका सही जवाब हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ जाते हैं। बाबू लाइक कम है, लाइक कर दीजिए, जो भी बच्चे लाइक नहीं किए आप लोग कर दीजिए, तो सभी बच्चे लाइक कर दीजिए। चैनल सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा के आप लोग ऑल पे जरूर कर लीजिए। चलिए फटाफट व्हाट्सअप ग्रुप में नहीं जुड़े हैं, यहाँ पे हम अपना व्हाट्सअप नंबर लिख देते हैं 91 35 74 20 24। आप इस पर मैसेज कीजिए और बोलिए सर हमको ग्रुप में जुड़ना है, हम आपको ग्रुप में जोड़ देंगे। चलिए 4 क्वेश्चन बचे हैं, उसके बाद से स्कोर का यहाँ पे देखिए रिजल्ट के बारे में पूछेंगे कौन बच्चा कितना यहाँ पे सही किया है और कितना गलत किया है। चलिए अगला क्वेश्चन जो आपके सामने है यहाँ पे देखिए, यहाँ पे देखिए अगला जो क्वेश्चन है आपका 37 नंबर कि एक बंद पृष्ठ के अंदर, हम आपको क्या बताए थे, एक बंद पृष्ठ के अंदर एक विद्युत द्विध्रुव स्थित है। तो यहाँ पे देखिए बंद पृष्ठ में निर्गत कुल विद्युत फ्लक्स कितना होगा। हम आपको एक क्या बताए थे ट्रिक, बंद पृष्ठ के अंदर अगर आपसे पूछें तो आप लोग क्या कीजिएगा, शून्य ढूंढिएगा कि शून्य कहाँ पे है। तो यहाँ आप देखिए एक बंद पृष्ठ के अंदर एक विद्युत द्विध्रुव स्थित है, बंद पृष्ठ के निर्गत कुल विद्युत फ्लक्स कितना होगा, तो ये होगा शून्य।
कितना होगा, क्या कि पृष्ठ क्या है, बंद है, तो इसके अंदर जो निर्गत यहाँ आप देखिए क्या हो जाएगा, विद्युत फ्लक्स वो क्या हो जाएगा, शून्य हो जाएगा। डी ऑप्शन यहाँ पे क्या होगा, इसका राइट आंसर होगा। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं बाबू। अगला क्वेश्चन यहाँ आप देखिए 38 नंबर इसके बाद से और दो प्रश्न बच गया है। यहाँ पर देखिए 38 नंबर प्रश्न क्या एकदम हलवा प्रश्न, हम नहीं बताएंगे, फटाफट बताइए कि प्रतिरोध का ऐसे ही मात्रक क्या होता है। आसान है लेकिन पूछा जाता है एग्जाम में। चलिए नीतीश फर्मा बहुत बढ़िया, अंजलि बाबू, रितेश कुमार लवली बहुत बढ़िया, शाहिद नागू भाई, जितेंद्र, अभिषेक यूट्यूबर, दीपक दीवाना, अंजलि गोस्वामी, डॉली मिश्रा बहुत बढ़िया, सूर्य प्रकाश बहुत बढ़िया, नागूदेव बहुत बढ़िया, जितेंद्र नीतीश फर्मा बहुत बढ़िया। यानी सभी बच्चों का एकदम परफेक्ट आंसर आ रहा है। तो यहाँ पे आपको क्या बताना है बाबू, ध्यान रखिएगा कि प्रतिरोध का ऐसा ही मात्रक क्या होता है, प्रतिरोध का ऐसा ही मात्रक होता है ओम। क्या होता है, ओम होता है। डी ऑप्शन 100% इसका राइट आंसर हो जाएगा, याद रखिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। यहाँ पे अगला जो क्वेश्चन है आपका, यहाँ आप देखिए 39 नंबर प्रश्नों का आप लोग आंसर दे दीजिए। 39 नंबर प्रश्न में देखिए क्या पूछा गया है कि विद्युत का सबसे अच्छा चालक निम्नलिखित में से कौन होता है। विद्युत का सबसे अच्छा चालक, चालक भी देखिए यहाँ पे तांबा भी चालक ही होता है, यहाँ पे देखिए सोना भी होता है, जस्ता भी होता है, लेकिन यहाँ पे देखिए सबसे अच्छा चालक सुपर फास्ट एकदम। यहाँ पे देखिए विद्युत का सबसे अच्छा चालक का पूछे तो सिल्वर होता है, यानी चांदी होता है। यहाँ पे क्या हो जाएगा, डी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। बहुत बढ़िया, डी ऑप्शन आप लोग सही कीजिएगा, 100% इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अंतिम प्रश्न आ गया आपके सामने। चलो लो बाबू इसका जवाब दीजिए फटाफट, आप लोग इसका जवाब दीजिए फटाफट सभी बच्चे। 40 नंबर प्रश्न का कि चालकों के जाल से धारा प्रवाह को समझने के लिए हम किसका उपयोग करते हैं, ओम के नियम, किरचॉफ के नियम, कि यहाँ देखिए जूल के नियम, कि फैराडे का नियम। 100% सही आंसर देना है, लास्ट क्वेश्चन है। चलिए फटाफट आंसर दीजिए। मनीष शाह, अभिषेक डोली बहुत बढ़िया, दीपू सुपर, सुधीर, विकेश नितेश बहुत बढ़िया, संदीप, चलिए बहुत बढ़िया, प्रिंस बाबू बहुत बढ़िया, महिमा वस्त बहुत बढ़िया, डी ऑप्शन बता रहे हैं बहुत सारे बच्चे जो एकदम सही आंसर दे रहे हैं, एकदम बढ़िया। चलिए अखिलेश, रिंकी कुमारी का भी डी आ गया, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। तो यहाँ आप देखिए जो भी बता रहा है कि चालकों की जाल से धारा प्रवाह के समझने के लिए हम किसका प्रयोग करते हैं, किस नियम का, डी, डी एकदम डी, पूरा डी बोलिए, डी डी एकदम पूरा डी, बहुत बढ़िया। लेकिन डी क्या होगा, पूरा गलती जवाब, फैराडे का नियम का उपयोग नहीं करेंगे। यहाँ पे क्या होगा, डी बिल्कुल गलत जवाब हो जाएगा। चालकों के जाल से धारा प्रवाह को समझने के लिए हम किरचॉफ के नियम का पालन करते हैं। यहाँ पे क्या करते हैं, चालकों के जाल से धारा प्रवाह को समझने के लिए हम किरचॉफ के नियम का पालन करते हैं। तो यहाँ पे देखिए, अगर आप लोग चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो फटाफट आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो बाबू जल्दी जल्दी वीडियो को लाइक नहीं किए हैं लाइक कर दीजिए, जो नोटिफिकेशन होता है उसको दबा के ऑल पे कर दीजिए ताकि जब भी लाइव क्लास होगा नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचेगा। यहाँ पे देखिए एक बात, 5 बजे मॉर्निंग में क्लास चलेगा। आप लोग यहाँ पे देखिए इसका पीडीएफ कैसे सुबह में डाउनलोड करेंगे। और यहाँ पे देखिए आज भी पीडीएफ डाला हुआ है हिंदी का, 100 मार्क्स हिंदी का आज भी डाला है, उसको भी जाकर डाउनलोड कर लीजिए। और अभी बताएंगे कि इसका पीडीएफ आप लोग कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले तो ये बात आता है कि आप लोग बताइए कि 40 में से, यहाँ पे सभी बच्चे ईमानदारी से बताना है, एकदम ईमानदारी से बताना है आप सभी को। यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, ईमानदारी से बताना है आपको, ईमानदारी से यहाँ पे आपको बताना है कि 40 में से कितना सही किए हैं, एकदम ईमानदारी पूर्वक बताना है बाबू आप सभी को, 40 में से कितना सही किए हैं। चलिए ईमानदारी पूर्वक बताइए। यहाँ पे अभिषेक सर आज मेरा फर्स्ट डे था इसलिए 31 ही सही हुआ। चलिए बहुत बढ़िया बाबू, शेयर और कीजिए वीडियो को आप लोग भी। चलिए नीतीश महिमा 38/40, वेरी गुड। लवली सिंह, चलिए डॉली मिश्रा 38, बहुत बढ़िया। शाहिद बाबू, चलिए फ़ोन को हम निकाल ही लेते हैं, पास से देखते हैं कौन कौन सा बच्चा कितना स्कोर किया है। चलिए राणा राज, चलिए हमारे ओल्ड स्टूडेंट हैं राणा राज, कैसे हैं बाबू आप? हम एकदम बढ़िया, आप बताइए आप लोग कैसे हैं? शुभम बाबू, नीतीश बाबू 35/40, यानी सबका स्कोर सही हुआ है। एटीट्यूड बॉय राज बाबू पिछला साल से पढ़ा तारा, गलती ना एकदम, तारा तो कम से कम पूरा सही करे के चाहिए। चला नागूदेव, मिस्टर राणा राज, दीपू दीवाना, चलिए बहुत बढ़िया 38/40। यानी यहाँ पे देखिए हमको लग रहा है कि 35 से नीचे कोई भी बचवा क्या किया है, सही नहीं किया है, 35 के ऊपर सही किया है, वेरी गुड। यहाँ पे देखिए हमारी तरफ से बड़का एगो स्माइल, हमारी तरफ से एगो बड़का स्माइल आप लोग के लिए, इतना अच्छा स्कोर किए हैं तो हमारी तरफ से बड़का एगो स्माइल आप लोग के लिए। चलिए चलिए बहुत बढ़िया, चलिए फटाफट आप लोग बहुत बढ़िया। अभिषेक यूट्यूबर, सीमा शर्मा सर जी, जी बोली बाबू। आशीष बहुत बढ़िया, महिमा वत्स, जितेंद्र बहुत बढ़िया। मंकी लग रहा है बाबू, मंकी नहीं है, <laughs> मंकी नहीं है बाबू, देखिए तेरे नाम झारा है, कहाँ झारा है, तेरे नाम झारा है। ये तो पापा के परी लग रही है हमको, तो ये पापा की परी लग रही है, कहाँ लग रही है?
ये तो पापा की परी लग रही है। चलिए बहुत ही बढ़िया। यहाँ पे क्या होगा देखिए, उसी तरह एकदम सेम टू सेम, इसको ध्यान से देखिए, उसी तरह लग रही है यहाँ पे। अभिषेक नीतीश चुड़ैल लग रही है सर। चलिए यहाँ पे देखिए, अब इसका पीडीएफ आप लोग कैसे डाउनलोड करेंगे ये बता देते हैं। चलिए यहाँ पे आप लोग बने रहिए, हम आपको बताते हैं कि इसका पीडीएफ आप लोग कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। और आप लोग ध्यान दीजिएगा, अभी आपको एक काम करना है, जल्दी जल्दी कीजिएगा आप लोग काम वो वाला। यहाँ पे आपको एक काम करना है, जल्दी जल्दी हमारा काम कीजिएगा और जल्दी सीख लीजिए कैसे ऑनलाइन सुबह में, यहाँ देखिए टेस्ट होगा, सुबह में ऑनलाइन टेस्ट होगा, तो आप लोग सुबह में ऑनलाइन टेस्ट कैसे दे सकते हैं, इसका पीडीएफ आप लोग कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। अभिषेक कुमार यस सर जी। चलिए सुपर डेविल बहुत बढ़िया, नागुद है। चलिए यहाँ पे देखिए क्या होगा जी, काहे नहीं खुल रहा है। चलिए ये खुल गया। यहाँ पे आपको क्या करना है, गूगल को ओपन करना है। गूगल में आपको क्या लिखना है, सिंपली आपको सर्च करना है ask board. यहाँ पे देखिए ASK और यहाँ पे लिखना है BOARD। यहाँ पे देखिए ask board लिखना है और ask board लिख के ऐसे सर्च करना है। जैसे ही सर्च कीजिएगा ऐसा लिखा हुआ आपके सामने आएगा, आप ध्यान दीजिए ऐसा लिखा हुआ सामने आएगा आपके। यहाँ पे रुकिए, ऐसा लिखा हुआ सामने आएगा तो आपको क्या करना है, इसी पे क्लिक करना है। जैसे ही आप लोग इस पे क्लिक करेंगे बाबू, यहाँ आप ध्यान रखिए, जैसे ही आप लोग इस पे क्लिक करेंगे आप हमारे ऑफिशियल वेबसाइट पे आ जाएंगे। तो कल सुबह में ही टेस्ट होगा तो सबको देना है। और सबसे पहले का काम क्या करना है वो हम आपको बता रहे हैं। चलिए अभी खुलने दीजिए इसको, खुल रहा है। देखिए अगर आपको टेस्ट देना है, यहाँ आप देखिए सबसे पहला काम क्या कीजिएगा, ये एडवा दिख रहा है ना, यहाँ पे ध्यान दीजिए आप लोग सभी प्यारे स्टूडेंट, ये सब ऐड दिख रहा है, इतना आपको फ्री में दे रहे हैं, इतना सब आपके लिए कर रहे हैं। आप लोग एक काम अभी आइए, अभी यहाँ के ask board सर्च कीजिए, ये एडवा दिख रहा है, इस पर एक बार आप लोग क्या कीजिए, क्लिक जरूर कीजिएगा। क्या कीजिएगा, इस पर एक बार क्लिक कर दीजिएगा ताकि हमारा वेबसाइट थोड़ा रीच करेगा और भी बच्चों के पास पहुँचेगा, तो आप लोग जरूर कीजिएगा। तो यहाँ पर आपको क्या करना है ध्यान रखिए, अगर आपको ऑनलाइन टेस्ट देना है तो यहाँ पे देखिए टेस्ट लिखा हुआ है, यहाँ पे इसी पे आपको क्लिक करना है। तो जैसे ही आप लोग इस पर एक बार क्लिक करेंगे फिर ऐड आएगा, तो आप लोग को काटना नहीं है, ओपन कर देना है। हमारे लिए और किसी के लिए नहीं, तो हमारे लिए इतना जरूर कीजिएगा, ओपन इसको कर दीजिएगा। आप लोग इसको क्या कीजिएगा, ओपन कर दीजिएगा। और यहाँ पे देखिए कल सुबह में टेस्ट होगा तो सुबह ही में लिखा होगा, यहाँ पे देखिए कल का तारीख डाला होगा और यहाँ पे देखिए टेस्ट लिखा होगा, उसी पे आप लोग इस पर क्या कीजिएगा, एक बार क्लिक कीजिएगा। क्लिक कीजिएगा तो ऐसा आएगा। अगर आपको ऑनलाइन टेस्ट देने नहीं आता है, सारा प्रोसेस यहाँ पे लिखा हुआ है कि ऑनलाइन टेस्ट कैसे दे सकते हैं, पीडीएफ नोट्स कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। और यहाँ पे स्टार्ट दिखा है, इसी पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद नाम पूछेगा, तो यहाँ पे आप लोग अपना नाम डालिएगा। मैं ask board लिख देता हूँ, यहाँ पे आप लोग अपना नाम डालिएगा।
ask board लिख के नेक्स्ट कर देंगे। तो यहाँ आप देखिए ये पूछ गया, यहाँ पे देखिए टाइमर चलने लगा 10 मिनट का और 20 प्रश्न है। तो पहला क्वेश्चन है कि जल की मोलरता कितनी होती है, तो जल की मोलरता होती है 55.5 मोल लीटर इनवर्स। तो यहाँ आप देखिए इस पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो ये सही दिखाने लगा। तो इसी प्रकार यहाँ पर देखिए आप लोग सुबह में ऑनलाइन टेस्ट दीजिएगा और इसका रिजल्ट यहाँ आप देखिए 4 बजे शाम में 4 बजे आपको वीडियो के माध्यम से और पीडीएफ के माध्यम से मिल जाएगा। तो आप लोग ऐसा जरूर कीजिएगा। चलिए अब हम आपको बताते हैं कि आप लोग यहाँ पर देखिए पीडीएफ और नोट्स कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो यहाँ आप देखिए आज सुबह में एक यहाँ पर देखिए पीडीएफ डाले हैं हिंदी का नोट्स यहाँ पे। तो आप लोग क्या कीजिएगा, इसी पे एक बार क्लिक कीजिएगा। क्लिक करने के बाद से यहाँ आप देखिए एक पेज खुल के ओपन होगा। यहाँ आप देखिए ये खुल गया। यहाँ आप देखिए ये तो प्रचार है। यहाँ आप देखिए क्या करना है, इसी पे आपको एक बार क्लिक करना है। यहाँ आप देखिए क्लिक जैसे करेंगे ऐसा पेज खुलेगा। आपको क्या करना है, सिंपली नीचे आना है। नीचे जैसे आते जाएंगे ऐसे आते जाएंगे, नीचे आपको सिंपली आना है, एक टेबल आपको दिखाई देगा। यहाँ पर ध्यान दीजिए आपको टेबल दिखाई देगा 100 मार्क्स हिंदी पीडीएफ और डाउनलोड। डाउनलोड पे जैसे ही क्लिक कीजिएगा आपका पीडीएफ डाउनलोड होना क्या होगा, स्टार्ट हो जाएगा। देखिए यहाँ पे तो इसी प्रकार आप लोग सुबह में आइए और अपना पीडीएफ डाउनलोड कर लीजिए। इस क्लास का जो मॉडल सेट है उसका पीडीएफ आप लोग आके डाउनलोड कर लीजिए। जैसे देखिए यहाँ पे ये पीडीएफ दिए हैं तो ये आप लोग आके डाउनलोड कर सकते हैं। तो इसी प्रकार इसका भी दे देंगे। तो चलिए यहाँ पे अब मिलेंगे सुबह में 5 बजे। कितना बजे बाबू? सुबह में 5 बजे वाला क्लास में मिलते हैं। चले बहुत बढ़िया। तो सभी बच्चों को गुड नाइट। यहाँ पे सभी बच्चों को बाय, मन लगा के पढ़ाई कीजिए, टेक केयर एंड बाय। और सभी प्यारे बच्चों को गुड नाइट, मिलेंगे मॉर्निंग में।